हेलो फ्रेंड मैसल विशाल एंड वेलकाम टू माय यूटूब चैनल मिश्टर दारुनिया तो फ्रेंड इससे पहले वाले वीडियो मैंने एक मिसाइल लॉंचिंग सिस्टम बना के दिखाये था आपको और मुझे काफी जादा कमेंट्स आ रहे हैं उसके उपर के एक मिसाइ यूज की थी वो मैंने मार्केट से खरी थी ना कि मैंने उसे बनाया था लेकिन फिर भी मैं आपके लिए आपर एक मिसाइल छोटी सी बना के दिखाने वाला हूँ आपको और इससे बनाने के लिए आपर एल्यूमिनियूम फोईल का यूज करने वाला हूँ ये आपको 30 करने और उसके बाद क्या करना इसको बीच में सामें कट करना होगा तो इसे कट करना काफी ज्यादा आसान होता है इसके लिए आपको सीजर की जरूत नहीं पड़ेगी आप इसके लिजिए और इसके लिजिए और इसके बाद करना है वहां से हलकेल के हाथ से इसे उठाईए जैसे देख लीजे में वीडियो में इस टाइप साथ स्मूथ ली है कट हो चुगा है इसके बाद यह हमारे दो मिसाइल बन जाएगी इस फोईल से तो हम एक फोईल का यूज़ करेंगे सबसे पहले इसके बाद क्या करना है आपको एक साइकल स्पोग का यूज़ करना है यह आपको साइकल रिपेरिंग की शोपर मिल जाएगी दो रूपे की रेट है इसकी अगर यह आपको नहीं मिलती है फ्रेंड तो आप किसी भी पुरानी टोई कार्ज होती है उसकी जो शाप्ट होती है के अंदर वो भी यूज़ कर सकते हो और यह पर इसे कट करना है में 10-15 cm के अंदर तो इसे में कट कर लिता हूं फटाफट से और यह जैसे मैंने इसे कट कर लिया हूं उपर से बिल्कुल स्मूथ कर लिया है तो फ्रेंड जो हमारी मिसायल है उसे उडाने के लिए फ्यूल की जरोत हो गी और फ्यूल के लिए यह पर मैं शायकल असपर कि उपर सुधर दिलाइब और इसके बाद माज़ी स्की तीलिक ओपर देंगे तो फ्रेंड इन तीनों को हम इस टैप से रख देंगे, जिस टैप से मैं वीडियो में दिखा रहा हूँ, उसके बाद जो हमारे एलिमुनियम फोल है, उसके आप वीडियो में देख रहा हूँ यहाँ और आपको ध्यान रखना है, इसे उपर से बिल्कुल पेक रखना है यहा तो आपको ध्यान से इसको बिल्कुल उपर से पेक करते हुए, जैसे मैं वीडियो में दिखा रहा हूँ, इसको बिल्कुल फोल करना है, इस टैप से गोल गोल, तो यह हमारे हो जाएगा, उसके बाद फ्रेंड इसका हिस्सा बचा हुआ है, इसको हम यहाँ पेक कर देंगे ताकि जो हमारा प्रेसर है, इसके अंदर का यह हमार ऊपर से न निकल जाए, तो इस टैप से इसको मोर दीजिए, उपर की साइड से और उसके बाद प्लार लेना है, और प्लार हल के हाथ से इससे दवाना है, जिससे यह उपर से बिल्कुल सील हो जाएगा, इसके बाद इसको क्या करना है, इसको मिसाइल का लुक देने के लिए इस टैप का आपको चोको रिस्सा लेना है, और इसको इस टैप से शेप देनी, इस टैप से में वीडियो में देखा रहा हूँ, अगर आप इसका यूज नहीं करते हो, तो कोई जरूरत नहीं है, मैं बस इसको एक म करेंगे तो बाद यहां पर सप्सक्राइब के लिए ऐा यहां पर सब्τοसक्राइब...... अब यहाँ पर इसे उड़ाने के लिए यापर इसका जो हमें स्टेंड बनाना होगा, स्टेंड के लिए यापर मैं एक तोड़ा मोटा वाला वायर ले रहा हूँ इस टाप से देख लीजे वीडियो में आप और इसके जो हमारी साइकल स्टोक है उसके नीचे की साइड में से टर्न देता हूँ और इसे अच्छे से टाइट फसा देता हूँ यापर तो जैसे देख लीजे मैंने इसे लगा दिया है यापर लेकिन ये जो है वायर है तो इसके उपर अच्छे से टाइट नहीं फसेगा इसलिए याँ पर मैं एक फेक की बून डालता हूँ इसके अंदर ताकि अच्छे से चिपक जाएगा और बार बार हिलेगा नहीं इसके बाद परण नीचे से इसे इसे स्टेंड का सेथ देने के लिए मैं एक प्लार ले रहा हूँ और इसके यहाँ पर चोकोर दे देता हूँ ताकि यthose मारे स्टेंड के रूप में टिक जाएगा कहीं पर भी तो जैसे देख लिए जैसे मैं इसे चोकोर और शेफ दे दिया है और इसके बाद इसे बार-बार एक गिरे नहीं इदर उदर तो इसके लिए यापर MDA बोर्ट का यूज़ कर रहा हूं और इसको उपन यापर मैं फेकिक लगा दूँगा तो आप किसी और का भी यूज़ कर सकते हूं यापर तो जैसे देख लिए हमारा तयार हो चुक है मैं आप इससे चला के दिखा देता हूं आपको और फिर यह आठ से दस फीट तक दूरी तक जा सकता है तो आप जैसे देखिए इसको तो फिर वीडियो कर अच्छी लगे तो लाइक कर देना चैनल पर नदो तो सब्सक्राइब कर देना बेल आको दबना ना भूले जिससे मेरी हर एक नव यूटूब नोटिश फिक्शन आपको सबसे पहले मिल जाएगी जै हिंद जै वारत मिलते हैं अगली वीडियो में बा